नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। और आज हम आज के बिग न्यूज में चर्चा करने वाले हैं CITES का जो सम्मेलन चल रहा है पनामा में, और इस सम्मेलन में हाथी दांत के व्यापार को लेकर के एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रस्ताव आया था और उस प्रस्ताव के वोटिंग में भारत के द्वारा हिस्सा नहीं लिया गया है, यानी कि भारत इससे एब्सेंट रहा है इस मुद्दे पर। तो आइए शुरू करते हैं आज के बिग न्यूज को। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि CITES यानी कि कन्वेंशन on international trade in endangered species of flora and fauna, जिसे हम हिंदी में वन्य जीवों एवं वनस्पतियों की लुप्तप्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं, उसका जो 19वां सम्मेलन है वह पनामा में हो रहा है। और इस सम्मेलन की शुरुआत जो है 14 नवंबर से हुई है, जो कि 25 नवंबर तक चलेगा। यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि इससे पहले जिसका सम्मेलन हुआ था, यानी कि जो इसका 18वां सम्मेलन था, वह जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया था। और यहां पर CITES का सम्मेलन चल रहा है पनामा में, उसमें हाथी दांत के व्यापार यानी कि जो Ivory Trade है उसको लेकर के एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रस्ताव लाया गया था। यहां पर कोशिश ये की गई थी कि हाथी दांत का जो व्यापार है उसको फिर से शुरू किया जाए कुछ देशों के लिए। और इस प्रस्ताव पर जब वोटिंग का समय आया तो भारत के द्वारा इस प्रस्ताव पर जो वोटिंग हो रहा था उसमें भाग नहीं लिया गया है। और यहां पर यह कहा जा रहा है कि हाथी दांत के व्यापार पर भारत का जो पुराना स्टैंड था, आपको ध्यान में रखना है कि भारत 1976 में CITES का सदस्य देश बना था और उसके बाद से ही भारत का जो स्टैंड है वह हाथी दांत के व्यापार पर बहुत ही क्लियर रहा है। भारत जो है इसको रोकने के पक्ष में हमेशा रहा है। लेकिन इस बार जिस तरीके से हाथी दांत के व्यापार को खोलने को लेकर के जो प्रस्ताव लाया गया था, समझा यह जा रहा था कि भारत इसके खिलाफ मतदान करेगा, लेकिन भारत ने जो है वोटिंग में भाग नहीं लिया। और इसीलिए कहा जा रहा है कि भारत जब से CITES का सदस्य बना है तब से यह पहली बार हुआ है कि भारत ने हाथी दांत के व्यापार को लेकर के इस तरह का रुख अपनाया है। आपको ध्यान में रखना है कि नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका और जिम्बाब्वे के द्वारा हाथी दांत के व्यापार को खोलने को लेकर के एक प्रस्ताव जो है CITES के 19वें सम्मेलन में लाया गया था, जिसे कि अस्वीकार कर दिया गया है। लेकिन यहां पर भारत ने जिस तरीके से इसकी वोटिंग से अपने आप को अलग रखा है, उसके बारे में यह कहा जा रहा है कि भारत और नामीबिया के बीच में जुलाई में जो समझौता हुआ था, कहीं ना कहीं उसी कारण भारत जो है इस महत्वपूर्ण प्रस्ताव के वोटिंग में भाग नहीं लिया। आपको ध्यान में रखना है कि भारत और नामीबिया के द्वारा जुलाई में जो समझौता हस्ताक्षर किए गए थे, उसमें दोनों देशों ने CITES सहित अन्य जो अंतर्राष्ट्रीय मंच हैं वहां पर एक दूसरे का समर्थन करने को कहा था। यानी कि ये दोनों देश जैव विविधता यानी कि बायोडायवर्सिटी के मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में एक दूसरे की सहायता करेंगे। आपको ध्यान में रखना है कि भारत में नामीबिया से चीतों को लाया गया है और चीतों का जो पहला जत्था है वह 17 सितंबर को नामीबिया से भारत आया था और 8 में से जो 3 चीते हैं वह पहले ही क्वारंटाइन एरिया से निकाल करके मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में, जहां पर इन्होंने शिकार करना भी शुरू कर दिया है। और जो समझौता चीतों को लेकर के हुआ था भारत और नामीबिया के बीच में, उसी में जो है इस बात पर दोनों देशों ने सहमति जताई थी कि ये दोनों देश जो अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर सम्मेलन होंगे, खास करके बायोडायवर्सिटी को लेकर के, वहां पर एक दूसरे का साथ देंगे। और कहीं ना कहीं इस कारण से भारत ने इस महत्वपूर्ण प्रस्ताव से खुद को अलग रखा है, क्योंकि यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि इस प्रस्ताव का जो समर्थन है वह नामीबिया ने भी किया था। अगर हम CITES की बात करें तो आपको ध्यान में रखना है कि CITES एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जिसका दुनिया भर की सरकारें जो इसमें शामिल हुई हैं वे स्वेच्छा से पालन करती हैं। यानी कि यह सुनिश्चित करता है कि जो जंगली जानवर हैं, जो पौधे हैं, उनका व्यापार इनके अस्तित्व के लिए खतरा ना बन जाए। आपको ध्यान में रखना है कि CITES का जो मसौदा है वह वर्ष 1963 में अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ यानी कि International Union for Conservation of Nature, जिसे हम शॉर्ट में आईयूसीएन के नाम से जानते हैं, उसके सदस्य देशों की एक बैठक में तैयार किया गया था और आगे चल करके 1 जुलाई 1975 से इसे लागू किया गया। और वर्तमान में दुनिया के 184 देश CITES में शामिल हैं, यानी कि उनके द्वारा स्वेच्छा से इस अंतर्राष्ट्रीय समझौते का पालन किया जाता है। अगर हम CITES में शामिल सदस्य देशों के सम्मेलन की बात करें, जिसे हम कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कहते हैं, तो यह जो सम्मेलन है वह डिसीजन लेने वाला सर्वोच्च निकाय है और जितने भी देश CITES के समझौते का पालन करते हैं वे इसमें शामिल होते हैं। और हर 3 साल में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का आयोजन किया जाता है, यानी कि इस सम्मेलन का आयोजन किया जाता है, जहां पर इस कन्वेंशन में जो फैसले लिए गए हैं पहले, उनका कार्यान्वयन सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसकी समीक्षा की जाती है और इन सम्मेलनों में नए मुद्दों पर भी चर्चा होता है। आपको ध्यान में रखना है कि CITES के द्वारा 2 अपेंडिक्स बनाए गए हैं। अपेंडिक्स 1 में उन प्रजातियों को रखा जाता है जिन्हें सबसे अधिक संकटग्रस्त माना जाता है, यानी कि उनके विलुप्त होने का खतरा सबसे ज्यादा है और इसीलिए CITES के द्वारा इन प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर रोक लगाई जाती है ताकि इन संकटग्रस्त जीवों को बचाया जा सके। इसी तरीके से CITES का अपेंडिक्स 2 भी है और यहाँ पर उन जीव जंतुओं को शामिल किया जाता है जिन्हें वर्तमान में विलुप्त होने का खतरा नहीं है, लेकिन अगर उनका व्यापार इसी तरीके से आगे चलता रहा तो यहाँ पर कहीं ना कहीं वो भी संकटग्रस्त की श्रेणी में आ सकते हैं और इसीलिए इनके व्यापार पर भी कुछ प्रतिबंध लगाए जाते हैं, सावधानी बरती जाती है। अब अगर हम हाथी दांत के व्यापार की बात करें तो आपको ध्यान में रखना है कि जब से भारत CITES का सदस्य देश बना है तब से भारत ने हाथी दांत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का विरोध किया है। आपको ध्यान में रखना है कि भारत के द्वारा 1981 में CITES के सम्मेलन का उसका उसने मेजबानी किया था और उस समय भारत के द्वारा जो लोगो बनाया गया था CITES का, उसमें भारत के द्वारा हाथी दांत को भी शामिल किया गया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये CITES का ऑफिशियल लोगो है जिसमें आपको हाथी दांत मिल जाएगा और इसे भारत के द्वारा ही 1981 में शामिल किया गया था। कहने का आशय ये है कि भारत शुरू से ही जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है हाथी दांतों का, उसके विरोध में रहा है। और आपको ध्यान में रखना है कि CITES के द्वारा भी 1989 में हाथी दांत के व्यापार पर विश्व स्तर पर प्रतिबंध लगा दिया गया था और इसके साथ ही सभी अफ्रीकी हाथियों की आबादी को CITES का जो अपेंडिक्स वन है उसमें शामिल कर लिया गया था। और मैंने आपको अभी बताया कि अगर किसी भी जीव का नाम CITES के अपेंडिक्स वन में आ जाता है तो उसके अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर रोक लगा दी जाती है। यानी कि आपको ध्यान में रखना है कि 1981 में हाथी दांत के व्यापार पर पूरे विश्व में प्रतिबंध CITES के द्वारा लगा दिया गया था। लेकिन आगे चल करके नामीबिया, बोत्सवाना, जिम्बाब्वे की हाथी आबादी को 1997 में और दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले जो हाथी हैं उनको सन 2000 में अपेंडिक्स टू में हस्तांतरित कर दिया गया। यानी कि इसका मतलब यह है कि नामीबिया, बोत्सवाना, जिम्बाब्वे और दक्षिण अफ्रीका में जो हाथी की आबादी है वो जो है CITES के अपेंडिक्स टू में शामिल है और यहां पर इसके तहत जो इन देशों से हाथी दांत का व्यापार होता है उसे कड़ाई से रेगुलेट करके किया जा सकता है। और इसी को ध्यान में रखते हुए CITES के द्वारा 1999 और 2008 में नामीबिया, जिम्बाब्वे और बाद में बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका को CITES की देखरेख में वैसे हाथी दांत जो हाथी की प्राकृतिक मौत से पाए गए हैं या फिर शिकारियों से जब्त किए गए हैं उनकी बिक्री को लेकर के अनुमति दिया गया था। तो जैसा कि मैंने कहा कि चूंकि इन देशों के जो हाथी हैं उन्हें जो है CITES के अपेंडिक्स टू में शामिल किया गया है और इसलिए CITES के द्वारा अपनी देखरेख में 1999 और 2008 में इन देशों के द्वारा हाथी दांत के बिक्री की अनुमति दी गई थी। और यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि ये हाथी दांत उन हाथियों से मिले थे जिनकी मृत्यु प्राकृतिक तौर पर हुई है या फिर जो शिकारी होते हैं जिनसे इन हाथी दांतों को जब्त किया गया है, सिर्फ उन्हीं हाथी दांतों को यहां पर बेचने की अनुमति दी गई थी। हालांकि इन चारों देशों के द्वारा बार-बार ये मांग की जाती रही है कि इनके देशों में जो हाथी पाए जाते हैं उन्हें जो है CITES के अपेंडिक्स टू से निकाल दिया जाए और इन्हें नियंत्रित तरीके से हाथी दांतों के व्यापार की अनुमति दी जाए। और इसको लेकर के नामीबिया के द्वारा CITES का जो सत्रहवां सम्मेलन था, जो कि 2016 में हुआ था, उसमें एक प्रस्ताव लाया गया था। आगे चल करके 2019 में जो 18वां सम्मेलन हुआ था, उसमें भी इसी तरह का प्रस्ताव लाया गया था। लेकिन इन सभी सम्मेलनों में हाथी दांत के व्यापार को खोलने से जुड़े हुए जो प्रस्ताव थे उनको स्वीकार नहीं किया गया। और अभी फिर से जो कोप 19 हो रहा है उसमें जिम्बाब्वे के द्वारा इसी तरह का प्रस्ताव पेश किया गया, जिसे फिर से नकार दिया गया है। आपको ध्यान में रखना है कि हाथी दांत का जो अवैध व्यापार है वह पूरी दुनिया में भारी मात्रा में होता है, जिसके कारण शिकारियों के द्वारा हाथियों को मारा जाता है, जिसके कारण भारी मात्रा में हाथियों की मौत हुई। खास करके अफ्रीका में जो है इन चार देशों में हाथी की जो आबादी है वो काफी तेजी से गिरने लगी थी, जिसको देखते हुए यहाँ पर CITES के द्वारा हाथी दांत के व्यापार पर प्रतिबंध लगाया गया था। यहाँ पर यह कहा जाता है कि अफ्रीका में हाथी के दांत के लिए एवरेज 25 मिनट में एक अफ्रीकन हाथी को मारा जाता है शिकारियों के द्वारा, और इसका जो इंटरनेशनल ट्रेड है वह एवरी ईयर 17 बिलियन के आसपास है। यहाँ पर यह कहा जाता है कि 1979 से 1989 के बीच में अफ्रीका में पाए जाने वाले जो हाथी हैं उनकी आधी आबादी जो है सिर्फ इसलिए खत्म हो गई क्योंकि यहाँ पर शिकारियों के द्वारा उनके दांतों का अवैध व्यापार किया जाता था। और कहीं ना कहीं इसी को देखते हुए इन चार देशों के द्वारा जो ये मांग की जाती है कि हाथी दांत के व्यापार को फिर से नियमित तरीके से खोला जाए, खास करके इन चार देशों के लिए, उसे जो है अभी तक स्वीकार नहीं किया गया है। आपको ध्यान में रखना है कि नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका जैसे देश ये कहते हैं कि उनके देश में जो हाथी की आबादी है वह फिर से बढ़ रहा है, और वैसे हाथी जो प्राकृतिक तौर पर मरते हैं और उनसे जो हाथी दांत प्राप्त होते हैं वो काफी संख्या में इनके पास हैं, और अगर इन देशों को उन हाथी दांतों को बेचने की अनुमति दी जाती है तो कहीं ना कहीं उससे जो पैसे प्राप्त होंगे उसका वो उपयोग हाथियों के संरक्षण में कर सकते हैं, और जो आसपास रहने वाले जो समुदाय हैं उनको भी इंसेंटिव के तौर पर इन पैसों को दिया जा सकता है, जिससे वो हाथियों का शिकार ना करें। लेकिन यहाँ पर जिन देशों के द्वारा हाथी दांत के व्यापार को खोलने का विरोध किया जाता है, जिसमें भारत भी शामिल है, उनके द्वारा यह कहा जाता है कि अगर हाथी दांत के व्यापार को फिर से खोला गया तो कहीं ना कहीं फिर से जो है हाथियों का शिकार किया जाएगा। और यहाँ पर यह कहा जाता है कि जिस तरीके से CITES के द्वारा 1999 में और 2008 में हाथी दांत के बिक्री की अनुमति दी गई थी, उसके बाद ये देखा गया था कि पूरी दुनिया में हाथियों का जो अवैध शिकार है हाथी दांत के लिए वह बढ़ गया था, और इसी कारण से अगर हम ऐसा कोई भी कदम उठाते हैं तो इससे हाथियों को और नुकसान पहुंचेगा और इसलिए बहुत सारे देशों के द्वारा इसका विरोध किया गया और कॉप 19 में भी इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया गया। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, और यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट जानकारियां मैंने आपको दी हैं वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का ये बिग न्यूज पसंद आया होगा। ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं बिग न्यूज के अगले सत्र में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।